कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। R2 Defence Academy में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से indian coast guard navik gd db Yantrik का फर्स्ट 2023 बैच का जो है कि एडमिट कार्ड सभी लोगों का exam date and city upload हो चुका है। यदि आप अभी तक नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा कैसे आप जो है कि अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, डाउनलोड कर लीजिए। और जो है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या-क्या जो है कि exam center par कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, कंपलसरी है, अन्यथा आपको जो है कि बाहर कर दिया जाता है, एग्ज़ाम नहीं दे पाते हैं। एडमिट कार्ड के साथ साथ आपको सेल्फ एजुकेशन फॉर्म भी भरना सिखाएंगे, कैसे आपको जो है कि सेल्फ एजुकेशन फॉर्म भरना है, plus T A form, T A form भी आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको जो है कि भर कर फिलअप करके ले जाना है। तो ये एग्ज़ाम के देखते हुए ये काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है सभी कैंडिडेट के लिए जो indian coast guard navik gd db Yantrik का फॉर्म फिलअप किए हैं और एग्ज़ाम देने उनको जाना है। चलिए ज़्यादा समय न बर्बाद करते हुए सीधे आपके टॉपिक पे आते हैं। यदि देखिए आपका एग्ज़ाम 22 को है, ठीक, तो 22 यदि नवंबर को है तो 4 दिन पहले मतलब 18 तारीख को आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। एडमिट कार्ड आपका कलरफुल डाउनलोड कीजिएगा, ब्लैक एंड वाइट नहीं चलेगा। ब्लैक एंड वाइट का मतलब होता है कि वो सिंपल सा नहीं चलने वाला है, जो सादा एकदम सफ़ेद टाइप होता है वो नहीं चलेगा, जिसमें आपका कलर एकदम फ़ोटो जो है कि इस प्रकार रंगीन दिखाई देना चाहिए, तभी जो है कि आपका एडमिट कार्ड मान्य होगा, अन्यथा मान्य नहीं होगा। तो पहला काम है आपका एडमिट कार्ड ओरिजिनल कलरफुल होना चाहिए। कलरफुल निकलवा लीजिएगा, जहाँ 5 रुपये की जगह आपका 10-20 रुपया लगेगा और आपको कोई रोकेगा नहीं एग्ज़ाम देने के लिए। तो जो ऐसा जैसा मैं बताने वाला हूँ कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपका तैयार रखना चाहिए और लेकर जाना चाहिए। देखिए ये indian coast guard के ऑफिशियल वेबसाइट पर बताया गया है कि document required during various stage of examination. देखिए स्टेज फर्स्ट में आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है। ऑनलाइन एग्ज़ाम देने के लिए आपको जो है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट जो है कि लेकर जाना है। तो पहला आपका डॉक्यूमेंट है एक colour print out of e admit card, black and white print out not allowed. देखिए यहाँ पर ई एडमिट कार्ड काफ़ी लोगों को ई एडमिट कार्ड का होता है। देखिए जो कलरफुल एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड दस्तावेज जो आपका है वही ई एडमिट कार्ड आपको कहते हैं। जो एडमिट कार्ड आप जो कह देंगे कि कलर, कलरफुल एडमिट कार्ड निकलवा दीजिए, वही आपका जो है कि एडमिट कार्ड होगा। इससे आप घबराए नहीं कि ये एडमिट क्या कार्ड क्या होता है, ब्लैक एंड वाइट क्या होता है। तो देखिए कितनी बहुत लोग सादा ही निकलवा कर ले जाते हैं तो उनका मान्य नहीं होता। वही कहा गया है कि ब्लैक एंड वाइट जिसमें आपका फ़ोटो एकदम धुंधला दिखाई दे, आप पहचाने में ना आए, तो यही चीज़ें बताया गया, ब्लैक एंड वाइट नहीं चलेगा। तो ब्लैक एंड वाइट नहीं चलेगा, केवल कलरफुल ही आपका जो है कि एडमिट कार्ड होना चाहिए। पहला ध्यान में रखते हुए ये चीज़ें आप ध्यान दीजिएगा कि कलरफुल होना चाहिए। सेकेंड आपका जो है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है valid original identity proof as a Aadhaar card या पैन कार्ड या वोटर आईडी या ड्राइविंग लाइसेंस या, या passport as a submit upload in the online application form. यहाँ पर देखिए समझने की ये बात है कि देखिए यदि आप फॉर्म भरते समय पैन कार्ड अपलोड किए हैं तो पैन कार्ड ले जाना है, ठीक है, पैन कार्ड अपलोड किए हैं फॉर्म भरते समय तो पैन कार्ड लेकर जाना है। यदि आप आधार कार्ड फॉर्म भरते समय आधार कार्ड अपलोड किए हैं तो आधार कार्ड लेकर जाना है। तो काफ़ी लोग जो है कि आधार कार्ड 90 परसेंट लोग जो है कि आधार कार्ड अपलोड कराए होंगे, ठीक है, फॉर्म भरते समय 90 परसेंट लोग आधार कार्ड ही अपलोड कराए होंगे और आपको जो है कि आधार कार्ड कंपलसरी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लेकर जाना। आपका बायोमेट्रिक होता है, जो आप में जो आपका आधार कार्ड से लिंक जो अंगूठा होता है उसका वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद ही आपकी एंट्री होती है। तो बायोमेट्रिक के लिए आपको जो है कि आधार कार्ड लेकर जाना कंपलसरी है। अब देखिए, आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ आपके एडमिट कार्ड से मैच नहीं कर रहा है तो आपका दस का मार्कशीट, ठीक है, ट्वेल्थ मार्कशीट कंपलसरी है। ये जब एडमिट कार्ड आ जाएगा तो उस पर लिखा गया होगा कि दस का मार्कशीट जो है कि आपको लेकर जाना है, ठीक है। तो दस का मार्कशीट ओरिजिनल होना चाहिए, टू कापी नहीं चलने वाला है। यदि आपका डेट ऑफ बर्थ या नाम में आधार कार्ड से एडमिट कार्ड से मैच नहीं कर रहा है, दोनों सेम सेम नहीं है, तो आपको मार्कशीट अवश्य ही लेकर जाना है, दस का मार्कशीट अवश्य लेकर जाना है। तो ध्यान में रखते हुए आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब इसके बाद ये तो हो गया दूसरा कि आइडेंटिटी प्रूफ में आपको ओरिजिनल एक जो है कि आइडेंटिटी प्रूफ लेकर जाना है। काफ़ी लोग आधार कार्ड ही अपलोड कराए होंगे फॉर्म भरते समय, तो आधार कार्ड लेकर जाइएगा। अब यहाँ पर दो कंडीशन बनता है कि आधार कार्ड का जो डेट ऑफ बर्थ आपका होगा, नाम होगा, पिताजी का नाम होगा, यदि एडमिट कार्ड से मैच नहीं कर रहा है, एडमिट कार्ड से मैच नहीं कर रहा है तो इसके दोनों तो लेकर ही जाना है, साथ में आपको दस का मार्कशीट भी लेकर जाना है, वो भी ओरिजिनल होना चाहिए, ठीक है। ये ध्यान में रखते हुए आपको exam center पर जाना जाना है, नहीं तो आप जो है कि बाहर हो जाएंगे, ठीक है। अब मैं तीसरा डॉक्यूमेंट पर चलता हूँ कि तीसरे डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या लेकर जाना है। तीसरा डॉक्यूमेंट आपका हो गया two in number of passport size colour photograph with similar facial feature upload in the online application. देखिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय जो आप एडमिट कार्ड पर फ़ोटो दिया गया है, स्लेट का जो आपका नाम है, डेट ऑफ फोटो है, वैसा ही आपको जो है कि फ़ोटो लेकर जाना है, अन्यथा आपको जो है कि एंट्री नहीं मिलने वाली है। देखिए, आपको कुछ भी डाउट रह जाए तो कमेंट बॉक्स से पूछ सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तो कोशिश करिएगा कि जो फॉर्म भरे हैं एडमिट कार्ड के जो स्लेट वाला फ़ोटो है वही लेकर अंदर जाना है, क्योंकि वही मान्य होगा, अन्यथा दूसरा मान्य नहीं होगा। एक बार आप कोशिश करिएगा, ठीक है, कोशिश करिएगा कि आप जो है कि वही लेकर जाएं जो कि एडमिट कार्ड पर फ़ोटो है। दूसरा फ़ोटो ले जाएंगे तो एंट्री होना बहुत मुश्किल है, तो आप कोशिश करिएगा कि जो एडमिट कार्ड का फ़ोटो है वही लेकर जाएं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, तीसरा फ़ोटो। फिर इसके बाद S C S T candidate हैं, उनके लिए तो ये काफ़ी कंपलसरी है। एस सी एस टी के लिए ओरिजिनल कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, two and two photo copy of self attested S C S T certificate, original train या bus ticket cancellation cheque, leave of for NEFT, payment and travelling from download T A form. देखिए, आपको जो है कि ट्रैवलिंग के लिए छूट यदि लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टी ए फॉर्म का जो है कि मैं आपको लिंक दे दूँगा, आप टी ए फॉर्म डाउनलोड करके जो मैं आगे नेक्स्ट बताने वाला हूँ कैसे भरना है वो भर के आप जो है कि टी ए फॉर्म ले जा सकते हैं। और जो है कि कैंसिलेशन चेक आप जो है कि कैंसिलेशन चेक आप ले सकते हैं बैंक से, ठीक। जाएंगे तो बता देंगे कि हमें कैंसिलेशन चेक चाहिए, तो वो जो है कि दे देंगे आपको। तो ये हो गया। और एस सी एस टी के लिए कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूर लेकर जाना है और दो फोटो आपको जो है कि कास्ट सर्टिफिकेट का टू कापी ज़रूर लेकर जाना है। ये चार डॉक्यूमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एस सी एस टी के लिए कास्ट सर्टिफिकेट लगने वाला है और, और अदर कैटेगरी के लिए नहीं लगने वाला है। अदर कैटेगरी के लिए ये तीन डॉक्यूमेंट काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और फेस, फेस मास्क और हैंड सैनिटाइजर, आधा लीटर वाला बोतल आपको जो है कि ये सब चीज़ें ले जा सकते हैं। देखिए अवश्य आवश्यक निर्देश में क्या बताया गया कि परीक्षा के समय आपको निश्चित सूचीबद्ध सभी अनिवार्य दस्तावेज लाने होंगे। तो सभी अनिवार्य दस्तावेज आपको जो है कि लेकर जाना है। Valid original ID proof as a mention in the application form, आपको ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेकर जाना है। एक colour back to back print out of e admit card. Back to back मतलब घबराइए मत, इसका मतलब ये हुआ कि जो कि पीछे के पत्र अंक एक रंगीन आपको जो है कि रंगीन होना चाहिए, उसका टू कापी नहीं होना चाहिए, बैक टू बैक जैसा का तैसा एकदम वैसा ही होना चाहिए। ओरिजिनल आपका एडमिट कार्ड होना चाहिए, कलरफुल होना चाहिए। दो फोटो आपको जो है कि लेकर जाना है, दस्तावेज जो कि आपके फॉर्म भरते समय लगाए हैं फोटो स्लेट वाला वही लेकर जाना है। Candidate will not be allowed to be taken the exam if the there black and white print out. देखिए आप जो है कि धुंधला या सिंपल सा आप ले गए एडमिट कार्ड तो आपको जो है कि एंट्री नहीं मिलेगी। और एस सी एस टी के लिए कास्ट सर्टिफिकेट आपको जो है कि मूल जाति का प्रमाण पत्र आपको लेकर जाना है और S C S T caste certificate का दो फोटो कापी आपको लेकर जाना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो गए। अब मैं चलता हूँ self declaration form. Self declaration form भी भरकर लेकर जाना है, इसको काफ़ी आपको ध्यान में रखना होगा। Self declaration form COVID nineteen to be prefilled before reaching the exam exam centre. Exam centre पर पहुंचने से पहले आपको ये सब भर कर जाना है। यहाँ पर आपका नाम होगा, यहाँ पर पिताजी का नाम, यहाँ पर हॉल टिकट नंबर आपका होगा, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर दिया गया होगा। ट्रैवलिंग फ्रॉम कहाँ से कहाँ तक ट्रैवलिंग कर रहे हैं आप, देखिए आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं वाराणसी से दिल्ली, ठीक है। तो फ्राम से आप जो फ्राम यहाँ फर्स्ट में आप भरेंगे कहाँ से कर रहे हैं, वाराणसी से कर रहे हैं वाराणसी भरेंगे, कहाँ जा रहे हैं दिल्ली जा रहे हैं तो आप न्यू दिल्ली यहाँ पर टू नहीं कहीं पर लिखा होता है वेलकम टू न्यू दिल्ली, तो यहाँ पर ट्रैवलिंग टू न्यू दिल्ली, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर भरने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा कि क्या आपको जो है कि do you have any following a flu like symptoms, क्या आपको कोरोना वायरस के कुछ सिम्टम्स हैं, तो यहाँ पर हैं तो यस करिएगा, नहीं है तो नो करिएगा। सिम्टम यस या नो। आपकी जो है कि फीवर है, Thirty eight degree of higher या अड़तीस डिग्री आपका जो कि टेम्परेचर है, फीवर है या उससे अधिक है तो यस करिएगा, नहीं है तो नो करिएगा। कफ है, खांसी है, ब्रेथलेस सांस लेने में तकलीफ है, है तो यस, नो है तो नो। सोर थ्रोटेड है, अदर प्लीज स्पेसिफिटी। तो देखिए आपको जो है कि एग्ज़ाम देना है, कोई भी प्रॉब्लम है या नहीं है, तो यदि आप देना चाहते हैं तो सब में नो नो कर दीजिएगा। यदि ज़्यादा तकलीफ हो, ज़्यादा खांसी आ रही है, ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो आपका जो है कि चेक होगा, यस यस करेंगे तो अच्छे तरीके से। इसके बाद दिया गया है कि have you any immediately family member case and close contact with corona virus case, confirm case of corona virus in the fourteen days. Close contact means being at a distance of less than one metre of the more than पंद्रह मिनट। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया कि क्या आपके फैमिली मेम्बर कोई जो है कि कोरोना वायरस के संक्रमण से के बचा आसपास आए हैं, केस में आए हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको जो कि ध्यान में देना होगा। ठीक है, तो I have been in close contact with confirm case of corona virus in fourteen दिन, क्या क्या चौदह दिन के अंदर किसी ने क्या आपके संपर्क में आया है, आया है तो यस, या नहीं आया तो नो, सब पे नो नो आपको जो कि करके चले जाना है, तभी एग्जाम दे पाएंगे, अन्यथा अच्छे तरीके से चेक होने लगेगा। यहाँ पर आपका सिग्नेचर होगा, यहाँ पर आपका नाम होगा, नाम अपना लिख लीजिएगा, यहाँ पर अपना सिग्नेचर कीजिएगा, किस डेट को आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, किस डेट को आपका एग्ज़ाम है, उस डेट का यहाँ पर नाम डेट डालिएगा। प्लेस आप किस प्लेस पर जा रहे हैं एग्ज़ाम देने, न्यू दिल्ली, यदि शहर का नाम न्यू दिल्ली है तो न्यू दिल्ली, वाराणसी दे रहे हैं तो वाराणसी प्लेस का आपको जो है कि यहाँ पर फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद आप जो आप मैं आ जाता हूँ कि टी ए फार्म आपको जो है कि कैसे भरना है। टी ए फार्म यहाँ पर देखिए ट्रैवलिंग अलाउंस फार्म, ठीक, यहाँ पर आपको जो है कि रोल नंबर भरना है, यहाँ पर बैच नंबर भरना है, बैच नंबर में आपका जीरो एक दो हज़ार तेईस, ठीक है, फर्स्ट दो हज़ार तेईस बैच, यहाँ पर आपको जो है कि बैच नंबर भर देना है। स्टेज कौन सा है तो आपका जो है कि ऑनलाइन एग्जाम फर्स्ट स्टेज है। यहाँ पर name of candidate as per call letter, यहाँ पर आपका जो है कि नाम होगा, कॉल लेटर मतलब एडमिट कार्ड पर आपका क्या नाम है, रवि गुप्ता नाम है तो रवि गुप्ता भरेंगे। यहाँ पर फिर एक बार रोल नंबर फिलअप करेंगे अपना जो कि एडमिट कार्ड पर दिया गया होगा। Name of nearest railway station या बस स्टैंड, पहले बस स्टैंड से ट्रैवलिंग कर रहे हैं फिर ट्रेन से ट्रैवलिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पर नियरेस्ट जो है कि बस स्टैंड से कर रहे हैं तो यहाँ पर बस स्टैंड का नाम लिखेंगे कि इंदिरा गांधी जो भी होगा बस स्टैंड का नाम, या ट्रैवलिंग वाराणसी से जहाँ भी कर रहे हैं स्टार्ट कर रहे हैं, आपको जो है कि स्टैंड का नाम, रेलवे स्टेशन का नाम या बस स्टैंड का नाम यहाँ पर लिखना पड़ेगा। Bankers detail of individual of making payment T A from through NEFT, ठीक है, तो ये फॉर्म आपको जो है कि भरकर लेकर जाना होगा, ठीक है। नेम ऑफ कैंडिडेट, यहाँ पर अपना नाम लिखिए जाएगा। नेम ऑफ अकाउंटर होल्डर, यहाँ पर आपको जो है कि यदि आपका ही जो है कि बैंक अकाउंट में आपके नाम पर कोई जो है कि खाता खुला होगा तो आप जो है कि लिख सकते हैं अपना नाम। यदि पिताजी का नाम के नाम से खाता खुला है तो यहाँ पर पिताजी का नाम लिखेंगे, अकाउंट नंबर यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर करेंट अकाउंट है या सेविंग अकाउंट है, क्लिक करेंगे, मतलब सही का निशान लगाएंगे यहाँ पर, जो भी होगा। आईएफएससी कोड लिखेंगे, बैंक नेम यहाँ पर लिखेंगे, ब्रांच विथ फुल डिटेल, आप किस ब्रांच में ये बैंक अकाउंट जो है कि खुला गया है, कहाँ पर है, ये चीज़ें यहाँ पर फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद अकाउंट ट्रेन फॉर पैड, ठीक है। अब यहाँ से आप जो है कि एक्चुअल ट्रेन फॉर पैड, क्या आप जो है कि ट्रेन से कहाँ से कहाँ तक आप जो है कि, अ, ट्रैवलिंग किए हैं, फ्रॉम वाराणसी से न्यू दिल्ली, क्लास कौन सा था, फर्स्ट था, सेकेंड था, थर्ड था, द्वितीय श्रेणी था, एसी का था, स्लीपर का था, कौन सा था क्लास आप लिख सकते हैं, फर्स्ट एसी में किए हैं या कौन सा, अमाउंट कितना खर्च गिरा है, ट्रेन पीएनआर नंबर या टिकट नंबर यहाँ पर आपको जो है कि फिलअप करना होगा। फिर एक्चुअल बस फेयर कहाँ से कहाँ तक आप फ्रॉम कहाँ से स्टार्ट किए हैं, बस से जो है कि ट्रैवलिंग करना कहाँ तक गए हैं, फिर कितना पैसा गिरा है अमाउंट में आरएस में, बस टिकट नंबर यहाँ पर आपको जो है कि सरकारी जो बस चलता है वहाँ पर टिकट नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। टोटल आपका जो है कि ग्रैंड टोटल फाइव एंड सिक्स कितना टोटल आपका जो है कि एक हज़ार दो हज़ार रुपया गिरा है ट्रैवलिंग करने में, तो ये चीज़ें आपको जो है कि यहाँ पर फिलअप कर देना है। It is a certified that I have Ravi Kumar, ठीक, रवि कुमार सन ऑफ रमाकांत कुमार, ठीक। तो यहाँ पर आपको जो है कि फिलअप कर देना है। It is a certified that I Ravi Kumar son of Ramakant Kumar, तो ये चीज़ें आपको जो है कि फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद यहाँ पर प्लेस, प्लेस में आप भरेंगे कहाँ जो है कि आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली पर प्लेस भरेंगे। यहाँ पर डेट फिलअप करेंगे और सिग्नेचर आप कैंडिडेट यहाँ पर अपना सिग्नेचर करेंगे। यहाँ पर कैंडिडेट का सिग्नेचर होगा। फोटो आप सेल्फ अटेस्टेड सर्टिफिकेट आपको लेकर लेकर जाना है। Original bus and bus and train ticket लेकर जाना है। Photo copy of cancelled cheque leave for N F T payment with account number beneficial name name आपका ये सब कोड आपको जो है कि भरकर अच्छे तरीके से जाना है। और इसके बाद पार्ट टू में दिया है, ये चीज़ें दिया गया है to be filled by the pay office. ये ये चीज़ें आप जो है कि पे ऑफिस में भरेंगे अकाउंट होल्डर जो कि अकाउंट आपको जो है कि पेमेंट करेंगे। तो ये आपके लिए नहीं है, ये जो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे पैसा वो उनके लिए है। ये बैंक जो भी बैंक में आप देंगे सारी डिटेल वो सिग्नेचर कलर करेंगे और आपका जो कि पैसा पेमेंट करेंगे। सो गाइस, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।